एपिसोड 11 की थीम है our nights are more beautiful than your days. Theme तो काफी अलग लग रही है, देखते हैं इस एपिसोड में आखिर क्या होता है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में भी जियोंग चोयुंग की शूटिंग कर रहा होता है, मगर कैमरे पे ध्यान देना छोड़कर चोयुंग उस बात को सोचने लगता है जिसे वो आजकल काफी परेशान है। दरअसल इन दिनों चोयुंग अपने लाइफ में कुछ बातों को एक्सेप्ट करने के बजाय उन्हें इग्नोर कर रहा है। पहली बात, उसने योनसो को बहुत ईजिली तो कह दिया है कि हम दोनों को फ्रेंड्स बन जाना चाहिए, मगर असल में वो योनसो के सामने फ्रेंड बनने का दिखावा कर रहा है। उसे खुद भी योनसो का फ्रेंड नहीं बल्कि उसका बॉयफ्रेंड बनना है। दूसरी बात यह है कि चोयुंग को एडिटिंग रूम में मालूम चल गया था कि जियोंग भी योनसो को लाइक करता है, फिर भी वो इस बात को एक्सेप्ट करने के बजाय इसे इग्नोर करे जा रहा है। एनजे एंड चोयुंग के हैंग आउट करने से सोशल मीडिया भी ये बात सुर्खियों में छाई हुई है कि ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और इस रूमर को योनसो भी देखकर बहुत इनसिक्योर हो रही है। अब ऑफिस जाते वक्त भी योनसो को रास्ते में इलेक्ट्रिक बोर्ड में एनजे की एडवर्टाइजमेंट दिखती है, जिस पर वो जेलस होते हुए कहने लगती है कि एनजे उतनी ज्यादा ब्यूटीफुल नहीं है और चोयुंग के सामने तो बहुत ही यंग है। जियोंग ऑफिस आता है तो उसे चारन से मालूम चलता है कि कल चोयुंग आया था और उसने उसकी एडिटिंग को भी देख लिया है। जियोंग समझ जाता है कि चोयुंग ने मेरे एडिटिंग से मेरे सीक्रेट को भी जान लिया है कि मैं योनसो को लाइक करता हूँ। इधर योनसो को स्ट्रीट पे प्लम्स दिखते हैं, इसलिए वो बहुत सारे प्लम्स चोयुंग के लिए खरीद लेती है ताकि प्लम्स की टी पीने से चोयुंग को इंसोमिया में रिलीफ मिल सके। फ्लो फ्लो में वो प्लम्स तो खरीद लेती है, बट चोयुंग के घर जाकर प्लम्स देना योनसो के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है। फिर भी वो उसके घर जाती है। घर पर चोयुंग नहीं होता है, इसलिए योनसो उसके आने का वेट करने लगती है, मगर इतने में चोयुंग को ढूंढते हुए उसके घर पर एनजे आ जाती है। एनजे योनसो को देखकर यहाँ पर झूठ कहती है कि मैं और चोयुंग एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। एनजे की बातें सुनकर योनसो अपसेट होते हुए अपने घर चली जाती है। चोयुंग घर लौटता है तो उसे अपने घर पर कुछ प्लम्स गिरे हुए मिलते हैं। वो कंफ्यूज हो जाता है कि प्लम्स यहाँ कैसे आए हैं। थोड़ी देर बाद जियोंग नशे की हालत में चोयुंग के पास आता है और उसे कहता है कि मैंने अपनी फीलिंग्स को हाइड करने की कोशिश तो बहुत की थी, बट तुम्हें अब सब कुछ मालूम चल गया है। यहाँ भी चोयुंग बार बार जियोंग की बात को इग्नोर करता है क्योंकि उसे ये बात फेस नहीं करनी है कि उसका बेस्ट फ्रेंड उसे लाइक करता है, जिसे चोयुंग खुद भी बहुत ज्यादा प्यार करता है। योनसो एंड चोयुंग की डॉक्यूमेंट्री शूटिंग की आज लास्ट डेट होती है। इसी बात से थोड़ी उदास होकर योनसो शूट के लिए तो पहुंच जाती है, बट चोयुंग यहाँ पर नहीं होता है। सब लोग चोयुंग को ढूंढने के लिए आसपास जाते हैं। चोयुंग भी शूटिंग के लिए आ रहा होता है कि रास्ते में उसे योनसो की ग्रैंड मदर मिलती है।
उनकी हेल्प करने के लिए चोयुंग उनका सामान लेकर उनके साथ जाता है। योनसो के घर पर चोयुंग को प्लम्स दिखते हैं, जिसके बाद वो समझ जाता है कि कल रात उसके घर पे प्लम्स लेकर योनसो ही आई थी। पूरा दिन चोयुंग को ढूंढने के बाद भी वो नहीं मिलता है, इसलिए योनसो अब अपने घर जा रही होती है कि अचानक से वो चोयुंग को एक रेस्टोरेंट में बैठकर ड्रिंक करते हुए देखती है। योनसो भी उसके साथ आकर बैठ जाती है और साथ में ड्रिंक करने की बात कहती है। काफ़ी ड्रिंक करने के बाद चोयुंग आज योनसो से कहने लगता है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया, एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि हमेशा ही। तुम मेरे लाइफ में वापस आई तो मैं ब्रेकअप के रीज़न से तुमसे गुस्सा रहा, बट असल में मैं सिर्फ ये चाहता था कि तुम मुझसे प्यार करो और प्लीज़ तुम मुझसे प्यार करो, मुझे छोड़कर पहले की तरह अब तुम मत चले जाना। चोयुंग की ऐसी बातों से योनसो भी इमोशनल हो जाती है और इसी सीन पे एपिसोड 11 खत्म होती है। अब एपिसोड 12 की ओर मूव करते हैं तो इस एपिसोड की थीम है बिगिन अगेन। थीम से ही आप लोगों को इस बात का अंदाज़ा लग जाना चाहिए कि इस एपिसोड में चोयुंग एंड योनसो की प्यार भरी कहानी वापस से शुरू होने वाली है। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि चोयुंग ने योनसो के सामने अपनी फीलिंग्स कन्फेस कर ली है, जिसे योनसो भी काफ़ी इमोशनल हो जाती है। अब आगे ये दोनों काफ़ी ड्रंक होकर टलने वाली हरकतें करने लगते हैं। इसी बीच चोयुंग पागलों की तरह सड़क पर लेटकर अपने लाइफ की सबसे बड़ी सीक्रेट को योनसो को बताकर रोने लगता है। दरअसल बात यह है कि चोयुंग अपने मॉम डैड की अपनी औलाद नहीं है। उसके अपने फादर ने उसे बचपन में अकेला छोड़ दिया था, जिसके बाद उसके मॉम डैड ने उसे अडॉप्ट किया और बहुत सारा प्यार भी दिया। चोयुंग को उदास देखकर योनसो से किस कर लेती है। आगे ये दोनों एक साथ घर आते हैं और योनसो तब तक अपने घर नहीं जाती है जब तक चोयुंग सो नहीं जाता है। अगली सुबह होते ही चोयुंग योनसो के घर चला जाता है और उसे आज का पूरा दिन साथ में बिताने की बात कहता है। योनसो मना करती है क्योंकि उसे आज ऑफिस में बहुत सारा काम है। चोयुंग का भी जवाब नहीं है। योनसो तो उसे खामखा ही बेवकूफ समझती है। चोयुंग यहाँ पर योनसो से बात करते करते उसके क्लोज हो जाता है और एक अडल्ट बॉय की तरह उसके साथ बिहेव करने लगता है, जिसे योनसो भी शर्माते हुए यहाँ से चली जाती है। योनसो एंड चोयुंग ने अपना लास्ट शूट डॉक्यूमेंट्री के लिए फाइनली कंप्लीट कर लिया है, जिसकी एडिटिंग करते वक्त जियोंग उदास है क्योंकि वीडियो में जब चोयुंग और योनसो से पूछा गया कि आज से टेन इयर्स बाद आप लोग खुद को कैसे देखना चाहेंगे, तो इस बात पर ये दोनों ही काफी शर्माने लगते हैं, जिसे देखकर साफ साफ पता लगता है कि इनके बीच डेटिंग वापस से शुरू हो गई है। जियोंग को काफी ज्यादा फीवर होता है, इसलिए चारन भी उसके फीवर को देखकर उसे ऑफिस से घर रेस्ट करने को भेज देती है। जियोंग अपने घर आकर सीधे सो जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद चोयुंग जियोंग के पास आता है और उसे बता देता है कि मैं और योनसो एक दूसरे को एक बार फिर से डेटिंग कर रहे हैं। चोयुंग का इंटेंशन यहाँ सिर्फ ये है कि वो अपनी लाइफ की इतनी बड़ी बात को अपने बेस्ट फ्रेंड से शेयर करे, क्योंकि स्कूल डेज में भी जब योनसो और चोयुंग की डेटिंग शुरू हुई थी तो उसने सबसे पहले ये बात जियोंग से शेयर किया था। अब जियोंग के फीवर को देखकर चोयुंग उसे मेडिसिन देता है और एक केयरिंग फ्रेंड की तरह सारी रात उसके पास ही सो जाता है। नेक्स्ट डे चोयुंग योनसो को कॉल करके कहता है कि इस वीकेंड पे हमें मिलना चाहिए, जिस पे योनसो भी हाँ कह देती है, मगर चोयुंग से वीकेंड तक रुका नहीं जाता है और वो अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने के लिए उसके वर्क प्लेस पे ही आ जाता है। चोयुंग को वर्क प्लेस पे देखकर योनसो को वापस से अपने पुराने दिन याद आ जाते हैं, जब चोयुंग उससे बेइंतहा मोहब्बत किया करता था और उससे ज्यादा वक्त तक दूर भी नहीं रह पाता था। योनसो बहुत खुश हो जाती है ये देखकर कि चोयुंग आज भी वैसा का वैसा ही है, वो आज भी मुझसे दूर नहीं रह पा रहा है। योनसो क्लाइंट के साथ इस प्लेस पे अपना काम करने लगती है और चोयुंग उसका यहीं पे वेट करने लगता है। इवनिंग में जैसे ही योनसो का काम खत्म होता है तो चोयुंग फौरन ही उसके पास हॉट डॉग लेकर आ जाता है। अपने बॉयफ्रेंड के क्यूट क्यूट से हरकतों को देखकर योनसो भी उसे एक किस देती है, जिसके बाद तो चोयुंग भी इस मोमेंट का फायदा उठाकर योनसो को बहुत टाइम तक किस करने लगता है। इधर बाय चांस जियोंग एंड एनजे की मुलाकात होती है और एनजे जियोंग को अपने साथ ही डिनर करने को कहती है। डिनर करने के दौरान जियोंग एनजे को बताता है कि चोयुंग और योनसो ने एक दूसरे को डेटिंग करना शुरू कर दिया है। यह सुनकर एनजे को बहुत ज्यादा बुरा लगता है और वो काफी ड्रिंक कर लेती है। चोयुंग और योनसो तो एक दूसरे को बाय कहने के लिए तैयार ही नहीं है। ऐसा लग रहा है कि इनके बीच की रोमांटिक मोमेंट्स आज खत्म नहीं होने वाली है। अब चोयुंग योनसो को अपनी होने वाली सोलो एग्जीबिशन का सेटअप दिखाने ले आता है और यहाँ पर ही वो योनसो को हग करके बताने लगता है कि मेरे लाइफ के हर मोमेंट में तुम ही थी। मैंने हर ड्राइंग को बनाया तो है, बट मेरे ख्यालों में उस वक्त भी तुम ही रहती थी। चोयुंग कह रहा है कि भले ही पिछले पाँच सालों में योनसो उसके पास नहीं थी, पर एक सेकंड भी ऐसा नहीं गुजरा जब उसे योनसो की याद नहीं आई हो। और यहाँ से ये दोनों घर जाते हैं और सारी नाइट एक साथ स्पेंड करते हैं। इसी रोमांटिक सीन के साथ ये पार्ट भी खत्म हुई, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching.